हेलो एवरीवन, क्या आप लोग जानते हैं कि रिसेंटली जो हमारी ministry of women and child development है, उन्होंने नई गाइडलाइंस रिलीज़ की हैं। बेसिकली जो 2016 की गाइडलाइंस थी foster केयर की, उसके अंदर कुछ चेंजेस किए गए हैं 2024 में। और जो सबसे बड़ा चेंज देखने को मिला है वो ये है कि अब जो सिंगल लोग हैं वो भी बच्चे को फॉस्टर कर पाएंगे इररिस्पेक्टिव ऑफ their gender. यानी वो मेल हैं, फीमेल हैं, आदमी हैं या औरत हैं और सिंगल हैं, इस तो इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो उस बच्चे को फॉस्टर कर पाएंगे। और अगर वो चाहें तो उस बच्चे को दो साल तक फॉस्टर करने के बाद वो उसे अडॉप्ट भी कर सकते हैं। तो आज के हमारे वीडियो में हम इन्हीं नई गाइडलाइंस के बारे में समझेंगे कि पुरानी गाइडलाइंस में क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, क्या-क्या नई चीज़ें जो हैं वो ऐड की गई हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले ये समझेंगे कि foster केयर का मतलब आखिर होता क्या है और foster केयर और अडॉप्शन में जो बेसिक डिफरेंस है वो क्या है। तो सबसे पहले अगर हम अडॉप्शन की बात करें तो अडॉप्शन एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पर जो बच्चा है वो परमानेंटली उसकी जो बायोलॉजिकल फैमिली है, जो एक्चुअल फैमिली है, उसे छोड़ देता है, या फिर जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन जहाँ वो एज आ ऑर्फन रह रहा था उसे छोड़ देता है। तो जब कोई भी पर्सन उस बच्चे को अडॉप्ट करता है तो उसे हमेशा के लिए जहाँ वो रह रहा है, चाहे वो उसकी बायोलॉजिकल फैमिली हो या फिर जो अनाथालय होते हैं या फिर जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उन्हें छोड़ना पड़ता है। और फिर अडॉप्शन के बाद वो क्या हो जाता है, जिन भी पेरेंट्स ने उसे अडॉप्ट किया है, जो उसके अडॉप्टिव पेरेंट्स हैं, उनका लॉफुल चाइल्ड बन जाता है। यानी अब इस अडॉप्टेड चाइल्ड के पास वो सारी राइट्स, प्रिविलेजेस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो एक बायोलॉजिकल चाइल्ड के पास होती है। यानी अगर उनका अपना खुद का बच्चा होता तो उसके पास जो भी राइट्स होते, जो भी प्रिविलेजेस होती, वो सब कुछ इस अडॉप्टिव चाइल्ड को भी मिलेगी। तो ये तो हो गया कि जब हम किसी बच्चे को अडॉप्ट करते हैं वो क्या होता है। तो उस अडॉप्शन में क्या होता है, जब वो बच्चे को अडॉप्ट किया जा रहा है तो उसके पिछले जो भी रिलेशंस थे वो ख़त्म कर दिए जाते हैं। अब वो बच्चा इस फैमिली से अटैच होगा, इस फैमिली का पार्ट होगा। बट अगर हम foster केयर की बात करें तो foster केयर में ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं है अगर उस बच्चे को किसी फैमिली के पास भेजा गया है, फॉस्टर फैमिली के पास भेजा गया है, तो उसके जो भी कनेक्शंस हैं अपनी बायोलॉजिकल फैमिली से या फिर जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन है उससे, वो ख़त्म हो जाता है। ऐसा नहीं है। Foster केयर का जो बेसिक मीनिंग है वो ये है कि एक बच्चे को एक ऑल्टरनेट गार्जियन या फिर फैमिली जो है प्रोवाइड की जा रही है, which is away from their biological और child care institution in case of orphans. तो ये जो भी फोस्टर केयर प्रोवाइड की जाती है उस बच्चे को, वो किसके सुपरविजन में की जाती है? Under the supervision of a government authority. तो अगर हम देखें जो अडॉप्शन होता है वो परमानेंट होता है, लेकिन जो ये फोस्टर केयर का कॉन्सेप्ट है ये परमानेंट नहीं होता, ये एक ऑल्टरनेटिव होता है जहाँ पर अगर उस बच्चे को अपनी एक्चुअल फैमिली में, अपनी बायोलॉजिकल फैमिली में ढंग से नहीं रख पा रहे हैं या फिर जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर वो ढंग से नहीं रह पा रहा है, तो उसे इस तरीके की फोस्टर केयर में भेजा जाता है। बट अडॉप्शन के केस में वो फाइनल होता है, एक बार बच्चा अडॉप्ट हो गया उसके बाद उसकी जो बायोलॉजिकल फैमिली थी या फिर जिस चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन में वो रह रहा था उससे उसका कोई कनेक्शन नहीं रह जाता। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि foster केयर और अडॉप्शन में क्या डिफरेंस होता है, फोस्टर केयर एक्चुअली में क्या होती है। अब हम चलते हैं जो नई गाइडलाइंस रिलीज़ की गई हैं उसकी तरफ कि आखिर क्या-क्या चेंजेस इस नई गाइडलाइंस में सजेस्ट किए गए हैं। तो ये जो नई गाइडलाइंस हैं ये बेसिकली सिंप्लीफाई करती हैं the eligibility criteria for children जिन्हें फोस्टर केयर में डाला जा सकता है। तो पहले क्या था, अकॉर्डिंग टू लॉ, जिस भी बच्चे को अगर कोई फोस्टर केयर की ज़रूरत है, एडिशनल केयर की ज़रूरत है, तो सबसे पहले क्या चाहिए कि उस बच्चे को डिक्लेयर किया जाए legally free for adoption by the respective child welfare committees. लेकिन अब जो नया लॉ है, जो नई गाइडलाइंस है, उसके अकॉर्डिंग कोई भी बच्चा जो कि छः साल से ज़्यादा का है, सिक्स इयर्स एंड अबव है, उसे फोस्टर केयर में डाला जा सकता है। यानी इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि वो बच्चा लीगली अवेलेबल है अडॉप्शन के लिए या फिर नहीं, उसे अगर ज़रूरत है, एडिशनल केयर की ज़रूरत है, एडिशनल गार्जियन की ज़रूरत है, तो उसे ये फोस्टर केयर मिलेगी। इसके अलावा जो हमारी प्रीवियस गाइडलाइंस थी उसमें एक रिस्ट्रिक्शन था, वो ये था कि सिर्फ जो married couples हैं वो ही एक बच्चे को फॉस्टर कर सकते हैं। लेकिन अब जो नई गाइडलाइंस हैं उसमें ये रिस्ट्रिक्शन हटा दी गई हैं। आपका मैरिटल स्टेटस क्या है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका स्पाउस है या नहीं है, आप सिंगल हो तब भी आप इस बच्चे को फॉस्टर कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप मैरिड भी हो, आपका अपना बच्चा है, बायोलॉजिकल चाइल्ड है, फिर भी आप एक बच्चे को फॉस्टर कर सकते हो। आपके पास अपना बच्चा है, बायोलॉजिकल चाइल्ड है, तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, इससे आप लिमिट नहीं होते हो इन फॉस्टरिंग दी चाइल्ड। तो ये लिमिट्स हटा दी गई हैं, लेकिन फिर भी एक लिमिट है और वो है एज लिमिट। तो जो भी कपल या जो भी इंडिविजुअल foster पेरेंट्स बनना चाहते हैं वो तभी फॉस्टर पेरेंट बन सकते हैं अगर उनकी जो एज है it is between thirty five to fifty five years. तो अगर वो एक ऐसे बच्चे को फॉस्टर करना चाहते हैं जो कि सिक्स इयर्स से ट्वेल्व इयर्स के बीच का है तो उस केस में उनकी जो एज है वो thirty five to fifty five years के बीच में होनी चाहिए। और अगर वो बच्चा ट्वेल्व से एटीन ईयर्स के बीच का है तो उस केस में जो ये एज लिमिट है वो बढ़ जाती है। तो तब जो foster पेरेंट्स की रेंज है, एज की रेंज है, it should be between thirty five to sixty years. और एक और रेस्ट्रिक्शन जो आ जाता है वो ये है कि अगर कोई वुमेन किसी बच्चे को फॉस्टर करना चाहती है तो वो किसी को भी कर सकती है, चाहे वो बच्चा मेल है या फीमेल। लेकिन अगर एक मेल, एक आदमी बच्चे को फॉस्टर करना चाहता है तो वो किसी भी बच्ची को फॉस्टर नहीं कर सकता, फीमेल चाइल्ड को फॉस्टर नहीं कर सकता, वो सिर्फ मेल चाइल्ड को, एक बच्चे को ही जो है फॉस्टर कर सकता है। इसके अलावा जो 2024 की गाइडलाइंस हैं वो डिफाइन करती हैं the eligibility criteria for married couples. तो सिर्फ वो कपल्स जो कि डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं, दिखा सकते हैं कि उनकी एक स्टेबल मैरिटल लाइफ है फॉर एटलीस्ट टू इयर्स, वो ही बच्चे को फॉस्टर कर सकते हैं। और उनकी जो क्यूमुलेटिव एज है, जो मैरिड कपल की क्यूमुलेटिव एज है, it must be between seventy to hundred and ten years. यानी दोनों लोगों की जो एज है वो प्लस करके, वो ऐड करके कितनी होनी चाहिए, सेवेंटी से हंड्रेड एंड टेन ईयर्स के बीच में होनी चाहिए, अगर वो एक ऐसे बच्चे को अडॉप्ट करना चाहते हैं जो छः से बारह साल का है। और अगर वो इससे ज़्यादा बड़े बच्चे को फॉस्टर करना चाहते हैं तो उस केस में जो एज है वो कितनी होनी चाहिए, it should be between seventy to hundred and fifteen years. लेकिन अगर कोई कपल जो है वो कारा की जो वेबसाइट है, जो पोर्टल है, उस पर रजिस्टर्ड है, तो उस केस में वो किसी बच्चे को फॉस्टर नहीं कर सकता। अब ये जो वेबसाइट, जो पोर्टल मैं बात कर रही हूँ, ये अडॉप्शन का है, जहाँ पर जिन्हें बच्चे को अडॉप्ट करना होता है वो जो है अपना नेम डालते हैं कि हम करना चाहते हैं, और फिर जैसे जैसे उनका नंबर आता है उन्हें अडॉप्शन प्रोसेस के लिए बुलाया जाता है। तो अगर कोई ऐसा कपल है जो ऑलरेडी वहाँ पर रजिस्टर्ड है तो उस केस में वो किसी बच्चे को फॉस्टर नहीं कर सकता। इसके अलावा जो नया लॉ है वो रिमूव कर रहा है the provision of interim care, जो कि प्रीवियस लॉ था, जो प्रीवियस 2016 की गाइडलाइंस थी उसमें अलाउ था। क्योंकि इससे क्या हो रहा था, जो इंटरेक्शन होता था between the foster care givers and the children वो लिमिट हो जाता था। इसके अलावा जो सुओ मोटू केयर का प्रोविज़न था वो भी हटा दिया गया है। तो ये जो सुओ मोटू केयर का प्रोविज़न था ये बेसिकली क्या करता था, ये अलाउ करता था foster पेरेंट्स को कि वो अपने आप से, खुद से चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के पास अप्लाई कर सकते हैं और ये बता सकते हैं कि हाँ, मैं एक बच्चे को जो है केयर प्रोवाइड करना चाहता हूँ, ध्यान रखना चाहता हूँ, जिसे इस समय अर्जेंट नीड है ऑफ foster care. इसके अलावा जो इससे पहले वाली गाइडलाइंस थी वहाँ पर क्या मेंशन था कि जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस हैं वो ही जो है foster केयर के लिए बच्चे अवेलेबल करा सकते हैं कि जो बच्चे उनके साथ रह रहे हैं उनमें से किसको foster केयर की ज़रूरत है।
लेकिन इस समय जो नई गाइडलाइंस हैं उसके अकॉर्डिंग जो District Child Protection Unit है ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आइडेंटिफाई करें और बच्चे को फोस्टर केयर में डालें। एंड फाइनली जो सबसे इम्पॉर्टेंट चेंज आया है वो ये है कि पहले क्या था, जो भी कपल बच्चे को फॉस्टर करता था उसे मिनिमम पाँच साल के लिए उस बच्चे को फॉस्टर करना पड़ता था और उसके बाद ही अगर वो चाहते थे तो उस बच्चे को अडॉप्ट कर सकते थे। लेकिन अब ये जो टाइम लिमिट है इसे रिड्यूस करके सिर्फ दो साल का कर दिया गया है। अगर दो साल तक जो पेरेंट्स है या फिर अब जो कोई भी इंडिविजुअल है वो उस बच्चे को फॉस्टर कर रहा है तो दो साल के बाद वो उस बच्चे को अडॉप्ट भी कर सकता है। तो ये वो सारी गाइडलाइंस हैं जो कि अभी 2024 में इंट्रोड्यूस की गई हैं, ये वो सारे चेंजेस हैं जो कि लाए गए हैं। तो अब हम चेंजेस तो समझ गए, लेकिन अब हमें ये समझना है कि अगर किसी को फॉस्टर पेरेंट बनना है तो उसको बनने के लिए क्या करना होगा, कैसे वो अप्लाई कर सकते हैं कि हाँ हमें फॉस्टर पेरेंट बनना है। तो इसके लिए एक ऑनलाइन पोर्टल है, इसके अलावा वो अप्लाई कर सकते हैं उनके रिस्पेक्टिव जो DCPUs हैं वहाँ पर, वहाँ पर एड्स निकाले जाएंगे, एप्लीकेशंस इनवाइट की जाएंगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं फॉस्टर पेरेंट बनने के लिए तो आप जो ये District Child Protection Unit है वहाँ पर जाकर जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो जब आप एप्लीकेशन के डॉक्यूमेंट्स फिल करेंगे तो आप उस लिस्ट में आ जाएंगे, फिर आपके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा इन बोथ फॉर्मेट्स। तो जो DCPU है वो एक पूरी होम स्टडी रिपोर्ट जो है करेगा, लिस्ट करेगा the social, economic and cultural background of the prospective foster parents. और एक बार जब DCPU जो है अप्रूव कर देता है प्रोस्पेक्टिव फॉस्टर पेरेंट्स को, तो वो एक्सेस कर सकते हैं details of the eligible children on the portal कि कौन-कौन से बच्चे अवेलेबल हैं पोर्टल पर फॉर फोस्टर केयर। और इसके बाद वो क्या करेंगे, जो मैचिंग प्रोसेस होगा उस पर प्रोसीड करेंगे। तो इसमें क्या होता है, जो DCPU होता है वो रिकमेंड करता है रिस्पेक्टिव चाइल्ड वेलफेयर कमेटी को about the suitability of the parents for the children they have chosen on the portal. तो बेसिकली जो ये District Child Protection Unit है ये सारा काम करती हैं, ये देखती हैं कि किसने अप्लाई किया है, कौन फॉस्टर पेरेंट्स हैं, कौन से बच्चे अवेलेबल हैं फॉर फोस्टर केयर, और उसके बाद ये मैच करके वो उन चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ को बताते हैं कि इन बच्चों के लिए कौन से पेरेंट्स एलिजिबल हैं फॉर फोस्टर केयर। तो इस तरीके से अगर आप भी फोस्टर केयर करना चाहते हैं तो आप वहाँ जाके अप्लाई कर सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट होगा उस पर जाके अप्लाई कर सकते हैं, जो एप्लीकेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबमिट कर सकते हैं। I hope this information was helpful to all of you. Thank you for watching this video. Don't forget to follow Nyaaya and do join us again for more of India's Laws Explained.